हाली में Samsung ने A-Series में तीन नए मॉडल्स लाँच की हैं उनमें से एक मॉडल है Samsung A23 है जो 60GB RAM और 128GB internal storage के साथ बहुत ही decent price में available है इसकी कीमत 1499 रुपे है और ये बहुत ही attractive colors में available है जैसे की peach, blue, black और white और ये जो peach या orange color है मुझे बहुत ही पसंद आया क्योंकि ये बहुत ही unique color है और तो और इसमें आपको latest operating system मिलता है Android 12 out of the box एक decent processor और अच्छी battery के साथ company ने इसे launch किया है पर एक ही चीज की कमी है कि इसमें 5G services नहीं है आपको याद होगा Samsung ने पिछले साल Samsung A22 launch किया था जो 5G enabled phone था और अब A23 launch किया है तो जाहर सी बात है कि Samsung A22 जो 5G वाला phone है वो थोड़े दिनों में outdated हो जाएगा और 5G services का अब तक कोई ठिकाना नहीं है शायद इसी लिए company ने A23 में आपको जाधा से जाधा features देने की कोशिश की है at a similar price band but 5G services को compromise करके So let's start with the unboxing of Samsung A23 और इसका एक छोटा सा review भी कर लेते है तो यह है आपके सामने Samsung A23 का box यह blue color में available है जो color की picture आपको box पे देखने मिलती है वही color का product जो है box में मिलता है box के back पे कुछ specifications highlight की हुए जैसे की cod camera setup आपको मिलता है और इसका जो main camera है वो 50 megapixel का है with OIS MRP इसकी 23,999 है after discount आपको 19,999 में आराम से market में मिल जाएगा यह अब time आगया इसके box को open करने का और देखते हैं कि box में आपको क्या क्या अक्सेसरी साथ में मिलती है यह है phone Samsung A23 peach color में available नहीं हो पाया इसलिए मैंने blue color को prefer किया यह अभी फिलाल इसे side पर रख देते हैं और बाकी के contents को check कर लेते हैं इसके साथ आपको मिलता है adaptive fast charger 25 watts fast charging support करता है Samsung A23 इस packet में type C data cable दी हुई है और तो इस box में कुछ नहीं दिख रहा है वैसे भी earphones देना तो company ने काफी सालों से बंद कर दिया है और इस cover में आपको मिलता है semi checker tool और user manual चलिए अब इस phone के बाकी features भी check कर लेते हैं आखिर क्या है इस phone में जो 2499 है यह जो plastic wrapping है उसे निकाल देते हैं यहां Samsung का जो A23 है उसके design में आपको visible changes देखने मिलते हैं as compared to the previous versions जैसे की जो camera bump है उसके edges जो है curve है और back body के साथ इस तरह से merge किया हुआ है कि दिखने में एकदम हटके लगता है और अलग लगता है plastic back दिया हुआ है फिर भी finish इसकी बहुत ही अच्छी है नीचे की ओर 3.5 mm jack, mic, type C charging port और speaker placed है left side में SIM tray का provision दिया हुआ है यह dual SIM phone है with separate slot for the memory card उपर की और noise cancellation mic और right में volume की और power button placed है जो fingerprint sensor का भी काम करता है overall इसका design अच्छा है, corners rounded है और finish as I said बहुत ही बढ़िया है grip भी अच्छी है इस device की और इसका वजन जो है 195 gram से बात अगर करें display की तो यहां आपको TFT V-Cut display मिलता है यह एक 6.6 inch full HD plus display है display resolution 1080 x 2408 बड़े display की जो बात है वो कुछ और ही होती है क्योंकि movies देखने के लिए और gaming के वक बहुत ही बढ़िया experience मिलता है और 90 Hz का refresh rate यहां दिया हुआ है जिसके current touch जो है एकदम smooth चलता है और एक काफी अच्छा browsing experience मिलता है AMO LED पैनल नहीं होने के बावजूद भी display sharp है यहां colors एकदम perfect लगते हैं और sunlight में view करने में दिक्कत नहीं होती है और यह Corning Gorilla Glass 5 से protected है अभी फिलाल Samsung A23 6GB RAM और 128GB ROM में available है इसमें आप separate memory card भी दाल सकते हो अप टू 1TB यह support करता है आउट अफ दी बॉक्स आपको approximately 104GB यूज़ करने मिलता है और इसकी battery जो है वो 5000 mAh की है Asperthi company दो दिन लगतार चलती है यह एक चार्च पर यदि आप 90Hz refresh rate में यूज़ करोगे तो एक दिन का standby देगी परफॉर्मेंस की बात करें तो Samsung A23 is powered with 6nm Qualcomm SM6225 Snapdragon 680 chipset Which is very decent enough Performance में issues देखने नहीं मिलेंगे आपको lagging, hanging issues बिलकुल भी नहीं देखने मिलते हैं Gaming के लिए भी यह बहुत बढ़िया फोन है Popular games जैसे की Call of Duty Mobile और Battleground जैसे games हैं उसे आप medium settings में रखके खेलोगे तो occasional frame drops देखने मिलेंगे Overall इसका performance अच्छा है, बैटरी बहुत कम खाता है, heating issues बिलकुल भी देखने ही नहीं मिलते Fingerprint सेट करते दिकत नहीं होती है, बहुत ही smoothly यह सेट हो जाता है Side-mounted fingerprint जो है मुझे हमेशा से in-display fingerprint से better लगता है बहुत ही comfortable लगता है यूज करने में और इसकी unlocking speed जो है, वो भी decent enough है Alright, तो अब software की बात करते हैं Samsung A23 में आपको latest interface One UI 4.1 मिलता है With Android 12 out of the box One UI जो है, वो मेरा हमेशा से favorite interface रहा है यहाँ पे आपको smart widgets मिलते हैं और बहुत से improvements देखने मिलते हैं But एक ही चीज है कि इसके साथ आपको बहुत सारे unwanted apps भी मिलते हैं जो uninstall करने में ही समझता लिए बात अगर camera की करें तो specification wise जो है camera promising लगता है A23 में आपको मिलता है quad camera setup With 50 megapixel main camera F1.8 5 megapixel ultrawide sensor F2.2 2 megapixel depth और 2 megapixel macro sensor F2.4 और front में 8 megapixel का camera मिलता है F2.2 Main camera की quality अच्छी है color slightly oversaturated है Details clearly visible है image काफी sharp और bright नजर आती है Subject को focus में रखता है यह इसके HDR photos की quality बहुत ही ला जवाब है Automatically image के exposure levels properly balance करके image के details को retain करता है और result काफी अच्छा देखने मिलता है आपके सामने है Zoom करने पे भी details lost नहीं होती है Overall main camera से ली हुई images worth है But इसका night camera मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया Night में ली हुई images बिल्कुल साफ नहीं आती है और details भी देखने नहीं मिलते है इसका front camera जो है अगर आप daylight में लोगे तो body decent quality आपको मिलती है But low light में click करोगे तो picture grainy आती है हाला कि colors जो है वो natural नजर आते है But picture quality sharp नहीं है इसके macro lens की quality एकदम okay है Subject को focus करने के लिए बहुत struggle करता है तो ये जो Samsung A23 है As a product बहुत ही बढ़िया है इसका design मुझे बहुत अच्छा लगा और इसमें जो colors हैं वो भी बहुत attractive है इसके अलावा इसका performance भी अच्छा है बैटरी भी ठीक ठाक है और इसका camera भी बढ़िया है बट जैसे कि मैंने पहले ही कहा था एक ही चीज़ की कमी है इसमें 5G services नहीं है बहुत से लोगों का मानना है कि 5G services जो हैं उसको आने में अभी time है और जब भी launch होगी तो बहुत costly रहेगा बट मेरा मानना ये है कि अगर आप 19,500 आज की date में कोई smartphone में invest कर रहे हो तो 5G enable तो होना ही चाहिए क्योंकि current situation के इसाफ से 5G phone लेने में ही समझता रही है आपको क्या लगता है इस phone के बारे में comment box में सरूर बताईए